इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके घर में TP Link का वाईफाई लगा हुआ है, TP Link का राउटर लगा हुआ है और आप देखना चाहते हैं कि आपके वाईफाई से कितने लोग connect हैं, यानी आपका वाईफाई कितने मोबाइल में connect है और कितने लोग उसे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कैसे देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। उसके दो तरीके हैं, तो मैं दो तरीके बताऊंगा। अगर आप पहले तरीके से नहीं कर पाते हैं तो आप दूसरा तरीका इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम पहले तरीके में चलते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीका है, आप प्ले स्टोर में जाएं और इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। TP Link की ये ऐप है, ठीक है। इसके बाद आप इसे ओपन करें। अब आपको यहाँ पर create a TP Link ID पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप अपना ईमेल डालें और जो भी आपको पासवर्ड क्रिएट करना है क्रिएट कर लें। तो मैं जल्दी से इसे क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने ईमेल आईडी डाल दी है, आप देख सकते हैं। बस आपको यहाँ पर साइन अप पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बोलेगा कि आपको एक मेल भेजा गया है आपके जीमेल पे, तो जीमेल पे जाके चेक कर लीजिए। तो हम जीमेल पे जाके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम अपना ईमेल ओपन कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये TP Link का ये ईमेल आया हुआ है मुझे, इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर एक्टिवेट करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, तो क्लिक करना है यहाँ पे। तो इसके बाद आप देख पाएंगे आपको इस तरीके से लिखकर आएगा congratulation your TP Link ID has been activated, ठीक है। अब आपको वापस से अपनी ऐप में चले जाना है, ये वाली, और एक्टिवेट एंड लॉगिन पे क्लिक कर देना है। थोड़ा सा वेट लेगा तो वेट कर लें, ठीक है। तो यहाँ पर आपका वाईफाई आपको यहाँ पर दिखा देगा। तो मेरे वाईफाई का नाम है TP Link Archer C six U, ठीक है। इस पे मुझे क्लिक करना है। अब ये लॉग लॉगिन होगा तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है, लॉगिन पासवर्ड। तो यहाँ पर आपका, अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है आपका पासवर्ड क्या है, तो यहाँ पर आप आपका जो राउटर है, राउटर के पीछे इस तरीके से बारकोड लगा होता है और वहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड दिया होता है। तो ज़्यादातर लोगों का एडमिन होता है पासवर्ड, बट बहुत से लोग लोगों का पासवर्ड चेंज होके आता है या फिर यहाँ पर लिखा होता है, तो आप यहाँ से देख के वो पासवर्ड डाल दें। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पर इंटर कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर तो मैंने अपना पासवर्ड इंटर कर दिया है। अब यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। तो ये लॉगिन हो रहा है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं।
तो यहाँ पर ये मेरा वाईफाई नज़र आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर ऊपर आपको दिख जाएगा क्लाइंट। तो तीन मेंबर अभी यहाँ पर connect है, देख सकते हैं। एक ये phone connect है, एक ये phone connect है और ये phone connect है। तीन phone यहाँ पर connect है, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कितने लोग connect हैं। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पे ब्लॉक कर देंगे तो सामने वाले के फ़ोन में इंटरनेट नहीं चलेगा। अगर wifi connect भी कर लेगा तो इंटरनेट नहीं चलेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि दूसरी तरीके से कैसे देखें कि कौन हमारा वाईफाई यूज़ कर रहा है। तो आपको कोई भी एक ब्राउज़र में आ जाना है, जैसे क्रोम ब्राउज़र में, और यहाँ पर आपको अपना आईपी एड्रेस डालना है वाईफाई का। मोस्टली कॉमन आईपी एड्रेस यही होते हैं 198, 160, 192, 198, 0.1 ये होता है, या फिर वन होता है, ज़ीरो के बदले यहाँ पर यहाँ पर वन होता है, दोनों में से कोई एक होता है। तो आप कोई भी एक चेक कर ले। तो मेरा है ज़ीरो डॉट वन है, ठीक है। तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर ये लोड लेके ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पासवर्ड मांग रहे हैं। तो आपका पासवर्ड आपके, जैसा मैंने बताया कि राउटर के पीछे होता है, तो वही पासवर्ड यहाँ पर डालना है। पासवर्ड मैंने डाल दिया है। अब मैं इसे लॉगिन कर लेता हूं। तो कुछ इस तरीके से आपको दिख जाएगा। आप यहाँ पर जूम कर लें तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि कौन कौन connect है वायरलेस क्लाइंट। देखिए अभी चार लोग connect हो गए हैं, शायद अभी अभी किसी और ने connect किया है, तो अभी चार लोग connect हो गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे डिवाइस connect हुए हैं, ठीक है। चार डिवाइस यहाँ पर connect हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। इस तरीके से आप अपने वाईफाई को देख सकते हैं कौन-कौन connect है।